नमस्कार MPCG24 समाचार में आप सभी का स्वागत है। वारासिवनी डोंगरमाली विद्युत विभाग की मनमानी मन चाहे काटे जा रही बिजली, प्रतिदिन 15 से 20 मिनट में की जाती है कटौती। वारासिवनी क्षेत्र अंतर्गत आने वाले सब स्टेशन भेंडारा डोंगरमाली तैंतीस बटा ग्यारह केवी से लगभग 20 गांव में बिजली सप्लाई की जाती है, किंतु भेंडारा सब स्टेशन में प्रतिदिन लगभग 4 से 5 घंटे बिजली काटी जाती है, जो कि व्यापारी एवं कंप्यूटर वर्क वाले दुकानों के लिए एक बड़ी समस्या बन चुकी है। जब इसकी जानकारी मीडिया को ग्रामीणों के द्वारा दी गई तो मीडिया टीम द्वारा भेंडारा सब स्टेशन पहुंचकर इसका जायजा लिया गया एवं वहां के कनिष्ठ अभियंता अधिकारी श्री चापेकर से मुलाकात करनी चाहिए तो पाया गया कि श्री चापेकर मुख्यालय में नहीं रहते, वारासिवनी से आना जाना करते हैं। इस पर जब श्री चापेकर से दूरभाष पर संपर्क करने की कोशिश की गई तो उनका नंबर स्विच ऑफ बताया। वहीं स्थानीय नागरिकों की भी शिकायत यह है कि जब भी बिजली गोल होती है उसी समय श्री चापेकर का मोबाइल बंद आता है। वहीं आरंभा सेक्टर में देखा गया कि जिन लाइनमैन की ड्यूटी है किंतु वह मुख्यालय में निवास नहीं करते, जिसके कारण भी बिजली चली जाने पर ग्रामीणों को समस्या का सामना करना पड़ता है, जबकि अधिकारी कर्मचारी को अपने मुख्यालय में निवासरत होना चाहिए। स्थानीय नागरिकों की मांग है कि अधिकारी कर्मचारी मुख्यालय में निवास करे तो बिजली कटौती समस्या से निजात मिल सकती है। स्थानीयों का कहना है कि अगर जब फॉल्ट होता है तब कोई भी अधिकारी कर्मचारी मुख्यालय में नहीं होता है तो समस्या तब तक बनी रहती है जब तक ये लोग मुख्यालय में ना पहुंचे, और तब तक अंधेरे में रहना मजबूरी सी बन गई है। अब देखना यह है कि प्रशासन इन अधिकारी कर्मचारियों पर क्या अंकुश लगाता है और जो अधिकारी कर्मचारी मुख्यालय में निवास नहीं करते हैं उनके ऊपर क्या कार्यवाही करता है। वारासिवनी डोंगरमाली से अनुज माहौले के साथ संदीप धुआरे की रिपोर्ट।